नमस्कार दोस्तों, मैं ALP भरत आपका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel Rising Bharat Rail में। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों काफ़ी सारे मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स ने मुझसे कमेंट करके और मुझे पर्सनली मैसेज करके एक चीज़ पूछी थी यहाँ पर कि आईटीआई की कौन सी ट्रेड्स हैं जो यहाँ पर ALP के लिए एलिजिबल हैं और कौन सी ट्रेड्स हैं जो एलिजिबल नहीं है। तो दोस्तों उसका जवाब देने के लिए यहाँ पर मैं डिटेल रिसर्च करके पूरी जानकारी जुटा के आप लोगों के सामने एक वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें आप लोगों को मैं बताऊंगा यहां पर कि कौन सी ट्रेड्स यहां पर आईटीआई की ALP के लिए एलिजिबल है और कौन सी ट्रेड्स एलिजिबल नहीं है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट मैं करना चाहता हूं कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, क्योंकि इसी तरह की यूजफुल अपडेट्स आप लोगों के लिए मैं लेकर आता हूँ। अगर आपने सपना देखा है ALP बनने का, आप चाहते हैं ALP बनना, तो इस जर्नी में आप लोगों को मैं आपका साथ दूंगा, इस तरह की इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जिससे आपको हेल्प मिले। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो लाइक भी कर दें। अब वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आपके सामने नोटिफिकेशन है जो कि C N zero one दो हज़ार अट्ठारह ALP technician. तो, तो दोस्तों हम आ गए यहाँ पे पॉइंट नंबर सिक्स में, जिसमें आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस के बारे में बताया गया है। तो मैं इसको जल्दी से पढ़ देता हूँ। Candidates should have the educational technical qualification indicated for notified post in C N from recognised institute university as on the closing date of submission of the online application. Annexure A may be referred for the prescribed qualification against each of the post. तो यहाँ पर एक चीज़ लिखी गई है कि जो एनेक्सर ए है उसमें आपको रेफर करना है अगर आप जानना चाहते हैं कि किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। तो हम यहाँ पर अब आ जाते हैं, इसके बाद एनेक्सर ए पे जाते हैं। यहाँ पर मैंने पहले से लिया हुआ है। तो हम यहाँ पर ALP के देखने वाले हैं। तो ALP की दो तरह की यहाँ पर इन्होंने पोस्ट बनाई है। एक तो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के अंडर आती है और दूसरी जो है यहाँ पर मैकेनिकल डिपार्टमेंट के अंदर आती है। तो यहाँ पर मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल दोनों की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम इलेक्ट्रिकल की बात कर लेते हैं जो कि कैटेगरी नंबर वन में इन्होंने रखी है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाला जो कॉलम है उसमें हम देखेंगे कि ए जो पॉइंट दिया हुआ है उसमें matriculation S S L C plus I T I from recognised institute of institutions of N C V T या फिर S C V T in the trades of armature and coil winder. तो ये ट्रेड्स हैं दोस्तों जिनमें आपकी आईटीआई होनी चाहिए। तो आर्मेचर एंड कोयल वाइंडर पहली ट्रेड है, इलेक्ट्रीशियन दूसरी ट्रेड है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक दूसरी तीसरी ट्रेड है, फिटर यहाँ पर चौथी ट्रेड है, हीट इंजन अगली है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक अगली है, उसके बाद मैकेनिस्ट, उसके बाद मैकेनिक डीजल है, उसके बाद मैकेनिक मोटर व्हीकल है, उसके बाद मिल राइट मेंटेनेंस मैकेनिक है, उसके बाद मैकेनिक रेडियो एंड टीवी है, refrigeration and air conditioning mechanic है, ट्रैक्टर मैकेनिक है और टर्नर एंड वायरमैन। तो ये ट्रेड्स हैं दोस्तों जो कि एलिजिबल है यहाँ पर इलेक्ट्रिकल कैटेगरी या फिर इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के अंडर ALP के लिए। इसके अलावा दोस्तों और भी कुछ लिखा हुआ है, उसको भी हम पढ़ लेते हैं। उसके बाद matriculation S S L C plus course completed act apprenticeship in the trades mention above. तो इन्हीं ट्रेड्स में अगर आपके पास tenth plus S S L C plus आपकी जो अप्रेंटिसशिप है अगर आपने कर रखी है तो वो भी एलिजिबल आपकी रहेगी अगर आपने कर रखी है तो। उसके अलावा बी हम पॉइंट पे आ जाते हैं, उसमें क्या लिखा है, three years diploma in mechanical, electrical, electronics, automobile engineering और combination of various stream of these engineering disciplines from a recognised institution in lieu of ITI. तो आपको जो तीन साल का डिप्लोमा है अगर वो भी है आपका, इन जो मैंने पढ़ी है मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल वाली जो स्ट्रीम्स हैं उनमें अगर आपने कर रखा है डिप्लोमा तो भी आप एलिजिबल हैं। इसके साथ साथ नीचे नोट में लिखा गया है यहाँ पे degree in the engineering discipline of above will also be acceptable in lieu of diploma in engineering. तो अगर आपने डिग्री कर रखी है, बीटेक या बीई कर रखी है इन डिसिप्लिन्स में, तो वो भी आपकी एलिजिबल होगी यहाँ पर ALP बनने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ समझ आई होगी, यहाँ पे सिविल वाले या फिर बात करें कंप्यूटर साइंस या IT वाले जो लोग हैं वो यहाँ पर बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर सकते ALP के लिए। और जो आईटीआई वाले हैं उनको भी मैंने बता दिया है कि इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में कौन सी यहाँ पर ट्रेड से जो एलिजिबल है। इसके बाद हम आ जाते हैं दोस्तों मैकेनिकल डिपार्टमेंट में। तो दोस्तों ये यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको मैं पूरा नहीं पढ़ूंगा क्योंकि मैंने यहाँ पर पढ़ लिया है इसको और हम वीडियो की लेंथ नहीं बढ़ाएंगे। तो दोस्तों ये जो आपके सामने है मैंने दोनों को कंपाइल किया है। यहाँ पर एक जो है यहाँ पर इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट वाली है क्वालिफिकेशन और दूसरी तरफ जो है मैकेनिकल डिपार्टमेंट वाली है। तो मैंने जब दोनों को डिटेल में पढ़ा है तो इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है दोस्तों, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर साइड बाय साइड ये दिखाया है। आप खुद देख सकते हैं, लाइन बाय लाइन पढ़ सकते हैं, एकदम डिट टू सेम है ये सारी क्वालिफिकेशन। तो आपको इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में या फिर मैकेनिकल डिपार्टमेंट में इन्होंने दो कैटेगरी में इन पोस्ट को रखा है ALP की, लेकिन इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में कोई भी यहाँ पर चेंज नहीं है। आप दोनों के लिए एलिजिबल हैं अगर आप एक के लिए एलिजिबल हैं तो। तो दोस्तों ये जो डिटेल है काफ़ी सारे लोगों ने पूछी थी, तो यहाँ पर इसको समअप में कर देता हूँ दोस्तों कि यहाँ के यहाँ पर आईटीआई वाले और डिप्लोमा या पॉलिटेक्निक वाले या फिर बीटेक बी वाले सारे लोग ALP की पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, लेकिन कुछ स्पेसिफिक स्ट्रीम्स या ट्रेड्स में ही एलिजिबल हैं। लेकिन कुछ ऐसी ट्रेड्स भी हैं यहाँ पर जो इसमें मेंशन नहीं की गई है आईटीआई के लिए या फिर डिप्लोमा के लिए या फिर बात करें हम इंजीनियरिंग के लिए, तो वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे दोस्तों, जो यहाँ पर मेंशन नहीं है। काफ़ी सारे लोगों का डाउट था, मुझे भी एकदम क्लियर नहीं था दोस्तों, क्योंकि मेरी बीटेक है तो मुझे इतना पता था कंप्यूटर साइंस और सिविल वाले अलाउड नहीं है, लेकिन आईटीआई के बारे में मुझे इतना आइडिया नहीं था, इसलिए मैंने ये पूरी नोटिफिकेशन निकाल के रिसर्च करके आप लोगों के लिए वीडियो बनाया है दोस्तों। अगर आप लोगों को ये पसंद आया है दोस्तों तो इसको आप लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दे दोस्तों। आप लोगों के लिए टाइम निकाल कर मेहनत करके वीडियो बनाता हूं और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता हूं, तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, इसमें आपका कोई भी कॉस्ट नहीं लगता है। लाइक ज़रूर करें वीडियो को, मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। इसी तरह के वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे दोस्तों। इसके अलावा आपको कोई क्वेरी है, अगर रेलवे की कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, आपको किसी भी प्रकार की कोई जानकारी चाहिए, तो आप मुझे इंस्टाग्राम आईडी पे मेरे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पर Rising Bharat Rail करके मेरी आईडी है, इंस्टाग्राम आईडी, वहाँ पर आप मुझे मैसेज करें, फॉलो करें दोस्तों। मैं आपको वहाँ पर ज़रूर आपको रिप्लाई करूँगा जो भी आपकी प्रॉब्लम होगी या फिर जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी। इसके अलावा कमेंट भी आप कर सकते हैं दोस्तों, जो भी वीडियो आपको कैसा लगा है, फीडबैक, अगला वीडियो आपको कौन सा चाहिए उसके बारे में भी आप कमेंट कर सकते हैं, ताकि मैं वो वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊँ। Thank you for watching the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।